अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आपके? Hope you are all doing well. Welcome to another new video. जी तो जनाब, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लाहौरी चटखारा keema. बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल वे से ये रेडी होगा और बहुत ही delicious. Without any wasting of time, let's start to make this recipe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो जनाब, यहाँ मैंने ऐड कर दिया है कढ़ाई में घी और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तकरीबन दो बड़ी इलायचियाँ, तीन चार लौंग और छोटा टुकड़ा दालचीनी का और दो दरमियाने साइज़ की प्याज। और जनाब इसको मैंने इसमें ऐड करके अब मैंने इसको फ्राई कर लेना है। जैसे ही ये फ्राई होगा तो मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है नमक, लाल मिर्च और जनाब इसमें मैंने ऐड कर दी है थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च और थोड़ी सी हल्दी। और जनाब ये मैं recipe one K G mutton keema की बता रही हूँ। और जनाब इसमें मैंने ऐड कर दी है दड़ा मिर्च और सिंपल वे से बस मैंने यही ऐड किए हैं, सिंपल मसाला जात। और इसको अब मैं अच्छी तरह से भुनाई कर लूँगी। थोड़ा सा मैंने मिक्सअप किया और साथ में मैंने दो अदद टमाटर ऐड कर दिए। और इस तरह जनाब अब मैं इसको थोड़ा सा मिक्सअप करूँगी। इसको मिक्सअप किया और मुझे ख्याल आया कि मैंने यहाँ पे हरी मिर्चें तो ऐड नहीं की। और जनाब फिर मैंने पकड़ी दो हरी मिर्चें और इनको इकट्ठा दोनों को कटिंग करके मैंने इसमें ऐड कर दिया। और देखें ज़रा मेरी फुर्तियाँ, एक ही तीर से दो शिकार। देख लें, मैंने एक ही छुरी से मैंने दोनों हरी मिर्चें एट अ टाइम कट कर दी। खैर कोई इतना बड़ा काम तो सर अंजाम नहीं दिया। बस मैंने जनाब अब इसकी थोड़ी सी भुनाई कर दी और इसमें मैंने keema ऐड कर दिया। कीमे को मैंने सिरका और पानी के साथ मैंने अच्छी तरह वॉश कर लिया था। अब जनाब मैं कीमे को बस अच्छी तरह से ना खोल रही हूँ, मतलब वो थोड़ा सा जुड़ा जुड़ा था ना, अब मैं उसको स्प्रेड कर रही हूँ और इसकी अच्छे से मिक्सिंग कर रही हूँ। जैसे ये थोड़ा बहुत मिक्स हो जाएगा तो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी लहसुन और अदरक कुटा हुआ। अदरक को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था और जनाब एक चम्मच मैंने कुटा हुआ लहसुन ऐड कर दिया और एक ही बड़ा चम्मच मैंने अदरक का ऐड कर दिया। और इस तरह जनाब अब मैं इसकी अच्छे तरह से भुनाई कर लूँगी। चलें जी, हमारे कीमे की भुनाई तकरीबन हो चुकी और जनाब अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। जैसे ही हमारी ये भुनाई यहाँ पे होती है तो मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया। पानी तकरीबन मैंने दो कप ऐड किए थे। अब जैसे ही ये थोड़ा सा हीटअप होता है तो जनाब मैंने इसको कवर करके रख देना है तकरीबन बीस मिनट के लिए। और बीस मिनट तक मैं इसको कुक करूँगी, मतलब बीस मिनट तक मैंने इसको बिल्कुल नहीं छेड़ना, इसको कवर करके बस बीस मिनट वेट करना है। और जनाब जैसे ही हमारे बीस मिनट कंप्लीट होते हैं तो इसकी लुक कुछ ऐसी है। और जनाब ये रहा keema और तकरीबन ये गल चुका है। अब मैं थोड़ी सी तकरीबन इसकी मीडियम टू हाई फ्लेम पे थोड़ी सी भुनाई करूँगी।
और अभी हमें इसमें कुछ ऐड करना है, कुछ और मसाला जो इसकी खुशबू को चार चांद लगा देंगे, और वो हमने इस स्टेज पे ही ऐड करने हैं। हम पहले ऐड कर देंगे तो उसकी खुशबू कुछ भी उसका ना अंदर स्मज हो जाएगी और वो बिल्कुल नहीं आएगी। और जनाब अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है ज़ीरा पाउडर। ज़ीरा पाउडर से आपको पता है ना कितनी खुशबू इन्हेंस होती है और इसका टेस्ट कितना लाजवाब है। और जनाब मैंने एक चम्मच इसमें काली मिर्च भी ऐड कर दी। और अब मैं जनाब इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा ना गरम मसाला, मतलब हाफ टी स्पून मैंने इसमें ऐड कर देना है गरम मसाले का। और ज़ीरा पाउडर मैंने इसमें कुटा हुआ ज़ीरा शामिल किया है। आपको पता है फ्रेश ज़ीरा की तो अपनी खुशबू होती है। और जनाब इस तरह से मैंने इसमें फ्रेश कुटा हुआ ज़ीरा ऐड किया है। और अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हाफ प्याली दही की, और दही के साथ तो इसका टेस्ट और ही उभर के सामने आएगा। और अब जनाब मैंने यहाँ पे दही ऐड कर दी है और अब मैंने दही के साथ इसकी भुनाई करनी है अच्छी तरह से। यहाँ पे फ्लेम मैंने थोड़ी सी हाई कर दी थी और मैंने जल्दी से दही के साथ इसकी अच्छे से भुनाई की और कुछ मैंने स्पैचुला के साथ इसकी साइड्स क्लियर की। और जनाब अब मैं यहाँ पे ना जो इसमें गरम मसाला थे ना मैंने वो भी इसमें से ना निकालने स्टार्ट कर दिए। और जनाब ये जो बड़ी इलायचियाँ दालचीनी के जो टुकड़ा था ये मैंने निकाल दिए ताकि हमें डिस्टर्बेंस ना क्रिएट हो। बस मैंने ऐवें ही निकाल दिया, आप ना निकालना चाहें तो कोई बात नहीं। और जनाब अब मैंने इसकी अच्छी तरह से ना भुनाई कर दी है जैसा कि आप देख रहे हैं। और जनाब अब मैंने इस पे ऐड कर दिया है दो हरी मिर्चें और कुछ हरा धनिया। और इस तरह से जनाब अब मैंने यहाँ पे इसका कैप क्लोज़ किया और तकरीबन पाँच मिनट मैंने इसको दम पे लगाया और अब मैं इसको डिश आउट करूँगी। डिश आउट करने के बाद जनाब मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया हरा धनिया और अदरक। और जनाब अब मैंने इस पे थोड़ा सा ना गरम मसाला भी स्प्रिंकल कर दिया क्योंकि हमने उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ कम शामिल किया था। और जनाब अब मैंने यहाँ डिश आउट जब किया है तब मैंने इसमें गरम मसाला ऐड कर दिया। ये हमारा चटखारा keema lahori keema ये बिल्कुल रेडी है बहुत ही सिंपल तरीके के साथ। वेरी डिलीशियस, वेरी फ्लेवरफुल हमारा mutton keema रेडी है। हमने इसको बल वाले पराठे के साथ खाया और सबको बहुत पसंद आया। बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल तरीके से रेडी किया गया ये कीमा। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप भी ऐसे बनाइएगा और सबसे दाद वसूल कीजिएगा। ये थी जी मेरी आज की रेसिपी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मुझे दें इजाज़त, दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।